नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर पुरु धवन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्रेकफास्ट मेन्यू के बारे में कि एक किडनी का पेशेंट बिना अपनी किडनी को नुकसान पहुंचाए, बिना अपनी हेल्थ को नुकसान पहुंचाए खाने में, नाश्ते में क्या क्या खा सकता है, ये सब हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। किसी भी किडनी पेशेंट के लिए डाइट जो होती है वो उसके ट्रीटमेंट का 50% होती है। इतनी इंपॉर्टेंट होती है किडनी पेशेंट के लिए अंदर डाइट। तो डाइट को समझना, डाइट को फॉलो करना एक किडनी पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा मस्ट होता है। तो उसे समझने के लिए मैं आज आपकी थोड़ी सी हेल्प करने वाला हूँ। अगर आपने हमारी पुरानी वीडियोस देखी होंगी तो आप समझ गए होंगे कि आपने कौन सी वेजिटेबल्स खानी होती हैं, कौन सी नहीं खाती। अगर आपने नहीं देखी तो भी आपको मैं एक फटाफट तरीके से आपको समझा देता हूँ कौन सी वेजिटेबल्स ईडेबल होती हैं किडनी पेशेंट के लिए, कौन सी नहीं होती हैं, कौन से फ्रूट्स खाने होते हैं, कौन से फ्रूट्स नहीं खाने होते, वो सब कुछ मैं आपको अभी इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो एक छोटा सा रूल हमेशा अपने माइंड में याद रखो कि कोई भी वेजिटेबल जो रूटी है, ज़मीन के नीचे लगती है, चाहे आपका आलू है, शकरकंदी है, अरबी है, जिमीकंद है, वो नहीं खानी। इसके अलावा जो भी सब्जी पत्तेदार होती है, चाहे आपकी फूल गोभी है, पत्ता गोभी है, पालक है, बथुआ है, मेथी है, वो आपने नहीं खानी। इसके अलावा जो सब्जियां एज ए प्लांट पे, एज ए फ्रूट लगती हैं, जो एज ए फल की तरह लगती हैं, जैसे बैगन है, भिंडी है, घिया, तोरी, परवल, पैठा, ये सारी सब्जियां आप खा सकते हैं। इससे खाने से आपकी किडनी को कोई नुकसान नहीं होगा, आपकी हेल्थ पे कोई बुरा प्रभाव इसका नहीं पड़ेगा, आपकी किडनी की फंक्शनिंग और फर्दर लो होने से भी बच जाएगी। ये हम इसलिए कहते हैं क्योंकि जितनी भी सब्जियां होती हैं उनके अंदर कम या ज़्यादा अमाउंट में पोटेशियम होता है और पोटेशियम एक ऐसी चीज़ होती है जो एक किडनी के पेशेंट के लिए अंदर सबसे ज़्यादा खतरनाक होती है। अगर आपने अपनी KFT report उठाई, उसमें अगर उसके पोटेशियम का लेवल देखें तो 5.5 तक नॉर्मल कंसिडर किया जाता है, मगर अगर इसका लेवल 7 से ऊपर चला जाए तो पेशेंट को डायलिसिस हाथ के हाथ करवाना पड़ता है और 7 से अबव कभी भी आपको हार्ट अटैक करवा सकता है। इसलिए इसे कंट्रोल में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और इसे कंट्रोल हम सब्जियों और फ्रूट्स की सही अमाउंट में लेकर, सही सब्जियों को लेकर ही इसे हम कंट्रोल में कर सकते हैं। तो जो सब्जियां मैंने आपको बताई, जो मैंने आपको बताया कि छोटा सा फॉर्मूला, उसे याद रखो। और जो सब्जियां एज ए फ्रूट लगती हैं, एज ए प्लांट को लगती हैं, उनके अंदर लो पोटेशियम होता है, मगर पोटेशियम होता है। अगर उन लो पोटेशियम सब्जियों को भी फर्दर लो करने के लिए एक तरीका होता है जिसे हम कहते हैं लीचिंग। लीचिंग के अंदर हम क्या करते हैं कि जो सब्जियां आपको मैंने बताई, घिया, तोरी, परवल, पैठा, करेला, जितनी भी सब्जियां हैं जो फल की तरह लगती हैं, उनको आपने छोटा छोटा चॉप कर लेना। चॉप करने के बाद 3-4 घंटे उसको बहुत अच्छे तरीके से गर्म पानी में रख के छोड़ दीजिएगा।
जितना भी पोटेशियम उन सब्जियों में है वो निकलकर पानी में आ जाएगा और आपकी सब्जियां पहले से बेटर हो जाएंगी। आपकी किडनी को नुकसान नहीं, आपकी हेल्थ को नुकसान नहीं, आपकी कंडीशन बेटर ही बेटर होगी। नंबर 1 थिंग। इसके बाद आते हैं फ्रूट्स। पेशेंट कहते हैं मैं फ्रूट्स कौन से खाऊं, मैं कौन से फ्रूट्स खा सकता हूँ। तो जितने भी किडनी के पेशेंट होते हैं उनको हम यही एडवाइस करते हैं, जब तक आपके लेवल्स नॉर्मल ना आ जाए फ्रूट्स आप नहीं खाएंगे, क्योंकि बॉडी को फ्रूट्स की ज़रूरत नहीं होती। जो चीज़ फ्रूट्स में है वही चीज़ वेजिटेबल्स के अंदर है। वेजिटेबल और फ्रूट्स के बीच में सिर्फ मिठास का फ़र्क होता है, इससे ज़्यादा फ़र्क नहीं होता न्यूट्रिशन ग्राउंड के अंदर। तो हम सभी पेशेंट को यही एडवाइस करते हैं, जब तक लेवल नहीं आते एक्स्ट्रा कुछ खाने की ज़रूरत नहीं है, रोटी सब्जी खाओ। मगर जब आपके लेवल्स कंट्रोल में आ जाएं तो आपको हमें एक मॉडरेट अमाउंट बतानी पड़ती है कि आप कितने फ्रूट्स खा सकते हैं। तो जो फ्रूट्स होते हैं, जितने भी सिट्रस फ्रूट होते हैं वो हम तरीके से मना करते हैं, सिवाय लेमन के। लेमन आप ले सकते हैं, बाकी कोई सिट्रस फ्रूट एक किडनी पेशेंट को अलाउड नहीं होता। मगर पोटेशियम की वजह से हमें इसकी जो क्वांटिटी होती है, जो इसकी एक पोर्शन होता है फ्रूट्स का, वो भी हमें फिक्स करना पड़ता है कि इससे ज़्यादा अमाउंट में आपने फ्रूट्स पूरे दिन भर के अंदर नहीं खाने। तो आप क्या करें, आप एक कप लीजिए, एक कप के अंदर जितने भी आपके फ्रूट्स आ सकते हैं ना, आप उसको ले सकते हैं। मगर कुछ फ्रूट्स ऐसे होते हैं जो आप बिल्कुल नहीं खा सकते हैं। फर्स्ट नंबर पे आता है आपका बनाना, बहुत कॉमन है, अक्सर पेशेंट पूछता है कि मैं खा लूँ, नहीं खा सकते आप। कीवी नहीं खा सकते। इसके बाद जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं नहीं खाने, चाहे काजू हो, बादाम हो, अखरोट हो, भिगो के भी नहीं खाने, क्योंकि भिगोने से भी उनके अंदर जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो हाई पोटेशियम साइड बनी रहती हैं, उनमें जो न्यूट्रिशन होते हैं लेवल्स होते हैं वो हाई बने रहते हैं, जो कि किडनी पेशेंट को नहीं दे सकते आप। इसके अलावा जितनी भी आपकी खजूर है, छुआरा है, ये सारी आइटम आप उनको नहीं दे सकते, ना आप उनको ऐसे दे सकते हो, ना उनको उबाल के दे सकते हो, ना उनको किसी चीज़ के अंदर डाल के दे सकते हो। किसी भी प्रिपरेशन के अंदर इन आइटम का यूज़ नहीं होगा, इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए। क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले थे ब्रेकफास्ट मेन्यू के बारे में, तो हम उसी टॉपिक पे दोबारा चलते हैं और मैं आपको बताता हूं कि एक किडनी का पेशेंट ब्रेकफास्ट के अंदर क्या क्या खा सकता है। तो जो बहुत कॉमन कॉमन चीज़ें होती हैं, जैसे दलिया, दलिया आप ले सकते हैं, गेहूं का बना हुआ होता है, ईजी टू डाइजेस्ट होता है, मगर इसमें जो आप वेजिटेबल्स डालेंगे वो आपको पता होनी चाहिए, वही वेजिटेबल्स हैं जो आपकी किडनी के लिए सेफ बताई गई हैं। अगर आप बीपी के पेशेंट हैं, बीपी आपका बना रहता है और आपका सॉल्ट बंद करवाया गया है, तो आप इसमें किसी भी टाइप का सॉल्ट का यूज़ नहीं करेंगे। अगर आपकी शुगर लेवल्स हाई बने हुए तो इसमें आप चीनी का यूज़ नहीं करेंगे। तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखिए कि किसी भी प्रिपरेशन के अंदर एक किडनी पेशेंट को कम से कम अमाउंट में सॉल्ट लेना चाहिए, क्योंकि सॉल्ट जो होता है वो होता है सोडियम क्लोराइड। ये जो सोडियम क्लोराइड होता है ये किडनी के पेशेंट के अंदर कंडीशन को बहुत ज़्यादा ख़राब करता चला जाता है, क्योंकि सोडियम की वजह से क्या बढ़ता है आपका बीपी। जब बीपी बढ़ता है तो क्या होता है, आपकी किडनी को फर्दर नुकसान पहुंचना शुरू होता है, तो हम नहीं चाहते। तो आप दलिया लेंगे, सॉल्ट फ्री लेंगे, शुगर फ्री लेंगे, इस चीज़ को आप ध्यान रखें। उसके बाद है पोहा। पोहा एक ब्रेकफास्ट के अंदर अच्छा ऑप्शन है, किडनी का पेशेंट उसको ले सकता है, आराम से ले सकता है, क्योंकि वो जो चावल का ज़रूर बना हुआ होता है बट वो डिस्टार्च होता है, उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत कम होती है, वो पेशेंट आराम से ब्रेकफास्ट के अंदर ले सकता है। इसके बाद हम चलते हैं कॉर्नफ्लेक्स के ऊपर। कॉर्नफ्लेक्स पेशेंट लेना चाहता है, मगर हम उनको पेशेंट को सभी मना कर देते हैं कि आप उसको ना लीजिए। किसी भी टाइप का जूसेस, अक्सर पेशेंट पूछता है कि मैं जूसेस ले लूँ, नहीं ले सकते आप, किसी भी टाइप का जूस आप नहीं ले सकते। आपको जो फ्रूट की अमाउंट बताई गई है बस आपने उतनी ही अमाउंट में फ्रूट लेना है, फ्रूट जूस कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। ना ही आपने एक्सेस अमाउंट में मिल्क लेना होता है, क्योंकि मिल्क के अंदर क्या होता है, प्रोटीन होता है, और जितना प्रोटीन आप इंटेक करेंगे उतना ही क्रिएटिनिन लेवल आपका बढ़ना शुरू होगा। तो जितने भी पेशेंट किडनी के हैं उनको मेरी यही एडवाइस होती है कि ब्रेकफास्ट के अंदर आपने जूसेस नहीं लेनी, किसी भी टाइम नहीं लेने आपने जूसेस। मिल्क है आपने मैक्सिमम से मैक्सिमम अवॉइड करना है जब तक आपके लेवल्स नॉर्मल नहीं आ जाते। एक बार आपके नॉर्मल साइज इंजीनियरिंग ट्रीटमेंट से नॉर्मल आ जाए, उसके बाद ऑटोमेटिक तरीके से हम आपका जो खाना पीना है वो खोलना शुरू कर देते हैं, आपको मिल्क अलाउड हो जाता है, फ्रूट्स अलाउड हो जाते हैं। तो थोड़ी सी पेशेंस रखिए, क्योंकि पहले महीने में आपके रिजल्ट्स आने शुरू होते हैं, 3-4 महीने के अंदर आपकी रिपोर्ट्स हैं वो नॉर्मल होनी शुरू हो जाती हैं, उसके बाद आपको हम सब कुछ खाने देंगे। तो 3-4 मंथ्स की बात होती है, थोड़ा सा कंट्रोल, थोड़ा सा होल्ड, और सब कुछ आप हमारे डॉक्टर्स के हाथ में छोड़ दीजिए, वो आपके जो लेवल्स हैं उनको बिल्कुल नॉर्मल लेवल्स पर ले आते हैं। इसके बाद अक्सर लोग ब्रेकफास्ट में अक्सर पूछते हैं कि हम ब्रेड खा सकते हैं, वाइट ब्रेड खा सकते हैं, हम ब्राउन ब्रेड खा सकते हैं। हाँ, आप ब्रेड खा सकते हैं, वाइट भी खा सकते हैं एंड आप ब्राउन ब्रेड भी खा सकते हैं। वाइट ब्रेड को हम ज़्यादा अच्छा कंसिडर करते हैं किडनी पेशेंट के लिए, वो आपके इंटेस्टाइन्स के लिए थोड़ी सी हैवी टू डाइजेस्ट हो सकती है, मगर उसमें न्यूट्रिशन वैल्यू कम होने की वजह से वो ब्राउन ब्रेड से बेटर काम करती है एक किडनी पेशेंट के अंदर। तो जितने भी पेशेंट हमारे होते हैं किडनी के, उनको ब्रेड अलाउड होती है ब्रेकफास्ट में, आप अपनी इच्छा अनुसार ब्रेड ले सकते हैं। इसके अलावा कोई भी आप इसमें जैम वैम पिकल विकल नहीं लगा सकते। कोई भी आइटम जो घर में नहीं बनी हुई है, आपको नहीं पता कि इसके अंदर कंटेंट क्या है, उसका यूज़ आप नहीं करेंगे। इसके बाद अक्सर पेशेंट हमसे पूछता है कि मैं कौन सा ऑयल खा सकता हूँ, कौन सा घी खा सकता हूँ। आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल यूज़ कर सकते हैं, किसी में कोई नुकसान नहीं है, बट ध्यान क्या रखना है कि जो उसकी अमाउंट है वो मिनिमम टू मिनिमम होनी चाहिए, बॉडी के अंदर एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं जाना चाहिए। तो जो भी आप ऑयल यूज़ करना चाहें कुकिंग के अंदर आप कीजिए, बट क्वांटिटी का ध्यान जरूर रखिए कि बॉडी को उतना ही दीजिए जितना बॉडी को रिक्वायरमेंट है। बॉडी में ज़रूरत से ज़्यादा रिक्वायरमेंट के अंदर कुछ भी नहीं जाना चाहिए, चाहे वो आपका ऑयल ही क्यों ना हो। तो उस चीज़ का आप ध्यान रखिए कि डीप फ्राई ना लीजिए, ज़्यादा कुकिंग ना कीजिए कम से कम ऑयल के अंदर।
कुकिंग करवाने की कोशिश कीजिए जिससे पेशेंट को कम से कम नुकसान हो। इसके बाद एक दिक्कत और बहुत होती है, वो है पानी की अमाउंट की, क्योंकि किडनी के पेशेंट्स को ये बताया जाता है कि आपने अपना पानी का इंटेक कम करना है, मगर जितने भी पेशेंट साई संजीवनी के होते हैं हम उनको यही एडवाइस करते हैं कि अपने 24 आवर का यूरिन का सैंपल एक बार आप उसको मेजर कर लो कि कितने ml आप यूरिन पास आउट करते हो। एक बार आपको यूरिन के सैंपल का आउटपुट पता लग जाता है कि 24 घंटे में आपकी बॉडी इतना तो यूरिन बना के बॉडी में से फ्लूइड को बाहर करती है, उसमें 1 लीटर अमाउंट और ऐड कर दो। That means अगर आपका जो यूरिन आउटपुट है वो 800 ml है तो आपके पूरे दिन की पानी लेने की जो अमाउंट है वो 1800 ml हो जाती है। ये जो 1000 ml है हम ये वो ऐड करते हैं जो आप बात करते समय अपनी स्किन से लॉस करते हैं, उसको कंपनसेट करने के लिए इसमें इतनी अमाउंट ऐड कर दी जाती है। अगर आपके पैरों में आपको स्वेलिंग नज़र आ रही है, आपका वेट बढ़ता जा रहा है, तो आपको अपने पानी की लिमिट को कंट्रोल में करने की ज़रूरत है। मगर पानी से पहले हमेशा अपने सॉल्ट पे ध्यान देना। आप सबसे पहले अपने खाने में से सॉल्ट निकाल दोगे तो आपकी जो पानी की लिमिट है वो बढ़ जाएगी, बॉडी में जो स्वेलिंग है वो चली जाएगी, बीपी है वो कंट्रोल में हो जाएगा। फिर भी आपके माइंड में कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना चाहते हो, नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके साई संजीवनी के डॉक्टर से फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्टेशन आप ले सकते हैं। आप हमारी साइट saikidneycare.com पर जाकर एक छोटा सा फॉर्म होता है, नाम, एज, जेंडर आपने उसमें भरना होता है, कितने लेवल कितना है, कितनी बार आप डायलिसिस करवाते हैं, कितनी बार आपको करवाने जाना पड़ता है, क्या रिपोर्ट्स आपकी बोलती हैं, आपकी जो भी रिपोर्ट्स हो आप उसमें अटैच कर देंगे। एक बार डॉक्टर्स उसको देख लेता है, समझ लेता है कि क्या कारण रहा आपकी किडनी के पीछे, डायबिटीज़ था, शुगर था या बीपी था। तो एक बार उसको आइडेंटिफाई करने के बाद जो आपका ट्रीटमेंट होता है किडनी फंक्शन रिस्टोरेशन ट्रीटमेंट, जिसके अंदर आपकी खुद की डायलिसिस मशीन यानी आपकी खुद की किडनी को हम रिवाइव करते हैं और फर्स्ट मंथ में ही आपके जो लेवल्स होते हैं क्रिएटिनिन के, यूरिया के नीचे आने शुरू हो जाते हैं, कंट्रोल में आने शुरू हो जाते हैं। 3, 4, 5 मंथ्स के अंदर वो बिल्कुल नॉर्मल लेवल्स में आ जाएंगे और आपका जो खाना पीना है, जो कंट्रोल हम आपको बताते हैं, वो खोलना शुरू कर देते हैं। आपको हम सारी सब्जियां, सारा खाना पीना सब कुछ मिलना शुरू हो जाता है। तो अगर आप आपके माइंड में कुछ भी पूछना चाहते हो तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके हमारे डॉक्टर से फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्टेशन लेना ना भूलिएगा। इसी के साथ मुझे।